नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की ओडोकसिल टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है ओडोकसिल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ओडोकसिल टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की ओडोकसिल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में ओडोक्सिल टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। ओडोक्सिल टेबलेट सेफलोस्पोरिन ड्रग क्लास की एक इंतिबायोतिक दवा है। ओडोक्सिल टेबलेट का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। जैसे तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर, फेफणों में इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इन्फेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर और कान नाक या गले में इन्फेक्शन होने पर आपका डॉक्टर ओडोकसिल ट दुखार हो सकता है। इसलिए दुखार होने पर भी आपका Dr. Odoxil Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। फेफडो में infection होने पर खांसी हो सकती है। इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका डॉक्टर ओडोक्सिल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है जिन में आपका डॉक्टर ओडोकसिल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है ओडोकसिल एक ग्रेंड नेम है ओडोकसिल टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन से फारोकसिल होता है ओडोकसिल टैबलेट 250 mg और 500 mg की स्ट्रें अभेलेबल हैं दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना नह भूलें अब हम डिसकस करेंगे की ओडोकसिल टैबलेट को कैसे लेना रेकमिंडेड होता है ओडोकसिल टैबलेट को खाना-खाने के बाद लेना रेकमिंडेड होता है आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज् वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यत्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको ओडोक्सिल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना ओडोक्सिल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापिस आ सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि ओडोक्सिल टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते है वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ओडोकसिल टेबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में ओडोकसिल टेबलेट की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी, तवचा पर रैशेस, ओडोकसिल टेबलेट को लेना recommended नहीं होता है, ओडोकसिल टेबलेट वाइरल infection होने पर, जैसे जुखाम या flu होने पर काम नहीं करती हैं, इसलिए एंटी बायोतिक डवाओं को कभी लेना चाहिए, जब जरूरत हो, बार बार या बिना जरूरत के एंटी बायोतिक डवाओं में काम नहीं करेगी, और ऐसी स्थिती में infection को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी एंटी बायोतिक डवा देनी पर सकती है, अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए, क्यो अगरी डेन से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को ओडोक्सिल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं ओडोक्सिल टैबलेट को ले सकती है या नहीं, वैसे ओडोक्सिल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है, लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ओडोक्सिल टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं, इसलिए प्रेगनेंट को ओडोक्सिल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ओडोक्सिल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद कुछ सकते हैं